तो भाई KTM अपनी बाइक्स में इतने ज़्यादा बदलाव कर रही है कि सारे ही कलर वेरिएंट्स को चेंज कर दिया है। फिर चाहे हम इसके ऑरेंज कलर Varient की बात कर लें जो पहले आया था, इसमें black colour orange alloy wheel देखने के लिए मिलेंगे। और साथ में ये नया कलर Varient लॉन्च किया है जो Black Colour Edition में है। इसमें क्या किया है कि एलॉय व्हील को भी ब्लैक कर दिया है। यहाँ पर फ्यूल टैंक को मैटी Black Colour में फिनिश कर दिया है, साथ में ग्राफिक्स Black Colour के दे दिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो चेसी है वो हल्का सा ऑरेंज कलर में। आज हमारे सामने तीनों ही कलर Varient खड़े हैं, तो तीनों में हम आपको ग्राफिक्स वगैरह दिखाएंगे कहाँ पे क्या चेंजेस है और किस में क्या डिफरेंस होने वाला है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आप देख लीजिए, ये जो तीनों ही Varient है, इसमें जो दो कर, दो Varient आते हैं वो 200 सीसी में आते हैं और जो ब्लू कलर Varient है वो 250 सीसी में आता है। तो यहाँ पर 200 सीसी वाले का ये new colour black colour variant में आप देखिए, यहाँ पर जो है जो इसका फ्रंट का मास्क है इसको ऑरेंज कलर में डिज़ाइन किया है, डीआरएल है, बीच की डिज़ाइन को जिस तरीके से होने वाली है। वहीं जो पुराना वाला मॉडल था उसमें यहाँ पर Black Colour का मास्क आता था। ये देखिए डीआरएल वगैरह सेम ही थी, लेकिन यहाँ पर ब्लैक मास्क आता था और साथ में यहाँ पर ऑरेंज एलॉय व्हील देखने के लिए मिलते थे। ये पूरा ही ऑरेंज थीम में आता था देखने के लिए। अभी ये भी अवेलेबल है, तो आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है कि आपको कौन सी गाड़ी पसंद आ रही है। खैर इंजन की बात कर लें तो 200 सीसी का इंजन है, 24 बीएचपी की पावर दे देगा आपको, 19 एनएम तक का टॉर्क देगा, 155 एमएम का ग्राउंड क्लियरेंस और पीछे का टायर एक सौ, एक सौ चालीस, आगे का 110। यहाँ पर ग्राफिक्स की बात कर रहे हैं हम जैसे कि, तो यहाँ पर साइड में आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ग्राफिक्स हैं, फ्रंट के ग्राफिक्स को जिस तरीके से हैं, मैटी Black Colour में अलग ही लगता है, थोड़ा हटके लगता है Varient. साथ में थोड़ी सी सीट हाइट ज़्यादा होती है KTM की बाइक्स की, इसीलिए 820 एमएम की सीट हाइट होने वाली है। एक्सेसरीज के तौर पर जैसे कि इंजन का गार्ड और मड गार्ड फ्लैप इसमें देखने के लिए मिल जाएगा। हालांकि ये जो नया कलर Varient है Black Colour Edition में KTM की बात ही अलग है, लेकिन पुराने मॉडल की जो बात है वो और भी ज़्यादा हटके, पुराने मॉडल की काफ़ी ज़्यादा डिमांड है। यहाँ पर इंजन वगैरह वही है, लेकिन जो पहले का Varient आता था वो काफ़ी ज़्यादा डिमांडिंग था। यहाँ पर आपको लिक्विड कूलिंग सिस्टम देखने के लिए मिल जाएगा और साथ में डब्ल्यू एपेक्स रियर के suspension, wet dry chain, seat काफ़ी कंफर्टेबल होने वाली है। यहाँ पर स्प्लिट ग्रैब रेल के साथ स्प्लिट टेल लाइट देखने के लिए आपको मिल जाएगी। रियर में एलईडी, टर्न ऑन इंडिकेटर मिल जाएंगे। यहाँ पर 250 का जब आप डिज़ाइन देखेंगे तो पीछे से 250 का डिज़ाइन देखने पर थोड़ा सा अलग लगेगा। जो 200 का डिज़ाइन है ये नया वाला Varient, इसका आप देख सकते हैं डिज़ाइन को जिस तरीके से होने वाला है। वहीं 250 सीसी की बात कर लें अगर हम, तो 250 सीसी का डिज़ाइन थोड़ा सा अलग है और ये पुराने Varient में यहाँ पर ऑरेंज एलॉय व्हील है, नए Varient में यहाँ पर ब्लैक एलॉय व्हील है, मड गार्ड फ्लैप है। यहाँ पर 250 सीसी में मड गार्ड फ्लैप देखने के लिए नहीं मिलेगा, इसमें ऑरेंज एलॉय व्हील है और ब्लू कलर का Varient होने वाला है, Black Colour का फेंडर होने वाला है। यहाँ पर आप इसका डिज़ाइन देख सकते हैं। इसकी जो पा, जो पावर है वो 31 बीएचपी की है, यानी कि उससे 6 बीएचपी की पावर बढ़ जाती है। तीनों में ही आपको 12 लीटर के करीब फ्यूल टैंक मिल जाएगा। इसमें आपको मिलेगी 380 की राइडिंग की रेंज, 200 सीसी वाले में 400 तक की मिल जाती है।
और यहाँ पर देख सकते हैं आप ग्राफिक्स वगैरह कुछ इस तरीके से लगे। सस्पेंशन तीनों में ही सेम देखने के लिए मिल जाएंगे। ढाई सौ में मडगार्ड फ्लैप देखने के लिए नहीं मिलेगा, ये वाली चीज़ है। और प्राइस रेंज की अगर हम बात कर लें तीनों ही Varient की, तो यार देखो जो दो कलर Varient है यानी कि ऑरेंज और black edition, इनकी ऑन रोड प्राइस दो लाख तीस हज़ार के करीब पड़ती है। एक KTM की रेसिंग बाइक होती है जिनमें एन एस वाला जो इंजन है वही इंजन देखने के लिए मिलेगा, एन एस दो सौ वाला, तो पावर काफ़ी बढ़िया पकड़ता है। साथ में यहाँ पर लिक्विड कूलिंग सिस्टम ऐड हो जाता है, इसीलिए जो इसकी प्राइस है वो उससे थोड़ी सी ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाती है। वहीं ढाई सौ सीसी की बात कर लें तो यहाँ पर आपको पड़ती है दो लाख तिरसठ हज़ार की, यानी कि प्राइस में तीस चालीस हज़ार रुपये के करीब आपको फ़र्क देखने के लिए मिलेगा। खैर ये तो आप पर डिपेंड करता है कि आपको कौन सी बाइक पसंद आ रही है, कि आपको ढाई सौ सीसी वाला Varient पसंद है या फिर आपको दो सौ सीसी वाला Varient पसंद है। दोनों में ही माइलेज कम है फ़र्क हो जाता है। अगर हम माइलेज रेंज की बात कर लें तो दो सौ सीसी वाला जो Varient है इसका माइलेज लगभग चालीस के एम पी एल तक का चला जाएगा। ढाई सौ सीसी वाले की बात कर लें तो पैंतीस के एम पी एल तक का माइलेज दे देगी हाईवे पर, और सिटी में थोड़ा सा माइलेज कम हो जाता है। लेकिन ये जो ऑरेंज कलर Varient है ये इनका पहले से ही थीम बना हुआ आया है, इसीलिए ऑरेंज कलर Varient की बात ही अलग है। लेकिन अभी जो Black Colour Varient है वो भी अपने आप में अच्छा लग रहा है, और ब्लू कलर Varient अभी 200 सीसी वाले Varient में नहीं आया है। ब्लू कलर Varient जो है वो 250 सीसी में आया है। तो जो तीनों ही कलर हैं आज हमारे सामने खड़े हैं, फिर ब्लू की बात कर लें, ब्लैक की बात कर लें या ऑरेंज की बात कर लें, अब आपको कौन सी बाइक पसंद है और कौन सा कलर Varient इसमें पसंद है कमेंट में जरूर बताना।
Black colour Varient का वीडियो आप आई बटन में जाकर देख सकते हैं। आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।